कैसे हैं आप सब लोग? जो भी लोग Saudi अरेबिया आ रहे हैं उनमें से कुछ वीज़ा कैटेगरी ऐसे हैं जिन्हें Travel Insurance पॉलिसी लेना होगा Saudi अरेबिया आने से पहले। आज के इस वीडियो में मैं आपको step by step process बताऊंगा कि कैसे आप अपने आप से Travel Insurance पॉलिसी ऑनलाइन ले सकते हैं। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, आपको ना तो एजेंसी के पास जाना है ना तो एजेंट के पास जाना है, अपने मोबाइल से ही आप Travel Insurance पॉलिसी ले सकते हैं। जीएसीए के गाइडलाइन के मुताबिक, जो जीएसीए Saudi का जो एविएशन अथॉरिटी है उनके गाइडलाइन के मुताबिक जो Saudi के Citizen हैं या फिर जो Saudi के रेसिडेंट है, इकामा होल्डर या फिर GCC country के Citizen हैं, इन तीन कैटेगरी के अलावा जो भी लोग Saudi अरेबिया आ रहे हैं उन्हें Travel Insurance पॉलिसी लेना होगा। और उस इंश्योरेंस पॉलिसी में कोविड के ट्रीटमेंट, कोविड होने पे जो क्वारंटीन करना पड़ता है वो, और कोविड के ट्रीटमेंट के लिए कंट्री से बाहर अगर ले जाना पड़े तो ये तीन चीज़ कवर होने चाहिए। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको प्रोसेस बता दूंगा step by step. उससे पहले मैं आपको एक आपके जो दिमाग में डाउट हो रहा होगा कि किन किन वीज़ा कैटेगरी को चाहिए, किन किन वीज़ा कैटेगरी कैटेगरी को नहीं चाहिए, वो क्लियर कर देता हूँ। मैंने आपको शुरुआत में बताया जो Saudi के रेसिडेंट है, इकामा होल्डर, उनको नहीं चाहिए। जो विजिट वीज़ा है उनको भी इंश्योरेंस पॉलिसी अलग से नहीं चाहिए, क्योंकि जब उनका वीज़ा स्टम्प होता है तो उन्हें एक साल का इंश्योरेंस पॉलिसी ऑलरेडी मिल जाता है। ओके, तो जो विजिट वीज़ा है उन्हें नहीं चाहिए। जो वर्क विजिट वीज़ा है उनको चाहिए इंश्योरेंस पॉलिसी। जो फैमिली रेसिडेंट वीज़ा है नए वाले उनको चाहिए, बिजनेस वीज़ा वीज़ा वालों को चाहिए, टूरिस्ट वीज़ा वालों को चाहिए, उम्रा वीज़ा वालों को चाहिए। ओके, इन वीज़ा कैटेगरी वालों को Saudi आने से पहले insurance policy with Covid cover लेना होगा। मैं आपको एक इंश्योरेंस कंपनी के बारे में बताऊंगा जिससे आप ऑनलाइन ले सकते हैं। और ये इंश्योरेंस कंपनी, ये जो इंश्योरेंस कंपनी है, इसी से कुछ लोग ट्रैवल कर रहे हैं लेके उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ, इसीलिए मैं ये आपको बता रहा हूँ। इस ये कंपनी से मुझे कोई लेना देना है नहीं। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। आप अपने ब्राउज़र, कोई भी ब्राउज़र यूज़ कर रहे होंगे, मोबाइल में, टैब में, लैपटॉप में, गूगल में जाइए। गूगल में जाके आप लिखिए भारतीय हेक्सा Travel Insurance. स्क्रीन में देख लीजिए, जो मैं लिख रहा हूँ वही लिखिएगा। इसके बाद जो पहला पेज आएगा उसमें उसमें नीचे सेलेक्ट कीजिएगा Travel Insurance. आप Travel Insurance में क्लिक करेंगे तो आपकी स्क्रीन में एक पेज हो जाएगा, आ जाएगा जिसमें आपको डेटा फिल करना होगा। यहाँ से आपका प्रोसेस शुरू होता है आपका इंफॉर्मेशन फिल करने का। ओके, आप अगर ऑनलाइन पे करने वाले हैं नेट बैंकिंग से या क्रेडिट कार्ड से, डेबिट कार्ड से, यूपीआई से, हर किसी से कर सकते हैं। तो अपना डिटेल अपने पास रखिएगा, अपना पासपोर्ट का डिटेल अपने पास रखिएगा, क्योंकि आपको फिल करना रहेगा।
तो इस पेज में आपको पहला जो ऑप्शन है उसमें लिखा हुआ है कि आप कहाँ जा रहे हैं, कौन से कंट्री में जा रहे हैं। तो आप उसमें सऊदी अरेबिया लिखिए, सऊदी अरेबिया आ जाएगा, सेलेक्ट कर लीजिएगा। और इसमें मैं आपको एक बार बात और रिकमेंड करूंगा, आप कोई भी दूसरे कंट्री से जा रहे हैं, मान लीजिए मालदीव से या फिर कतर से या फिर सर्बिया से, अर्मीनिया से या फिर कोई भी कंट्री से जा रहे हैं, वो भी आप सेलेक्ट कर लीजिएगा, कोई एडिशनल कॉस्ट इसके नहीं लगेंगे। तो यहाँ पे आप कंट्री सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद बाजू में आपको लिखा हुआ है कि सेल्फ, आप अगर खुद अकेला जा रहे हैं तो सेल्फ पे आप क्लिक कीजिए। वहाँ पे आपको अपना एज लिखना पड़ेगा, जो भी आपका एज है 25, 30, 35 जो भी है वो लिखिए। अगर आप अकेला ट्रैवल कर रहे हैं तो ठीक, नहीं आप फैमिली के साथ ट्रैवल कर रहे हैं तो अपने स्पाउस का एज लिखिए, बच्चों का एज लिखिए। इसके बाद नीचे आपको ट्रिप स्टार्ट और ट्रिप एंड डेट लिखना है। ओके, आपको अगर आपने टिकट करवा लिया है तो वेल एंड गुड, आपके पास स्टार्ट डेट ऑलरेडी होगा, वो सेलेक्ट कर लीजिएगा। और एंड डेट एक महीने बाद का सेलेक्ट कीजिएगा। ओके, उसके कोई अलग पैसे नहीं लगते एक महीने के। आप एक महीना सेलेक्ट कर लीजिएगा, पंद्रह दिन भी कर सकते हैं, क्या पता उससे पचास रुपये कम लगेंगे, लेकिन आप एक महीना कर लीजिए, वो कोई रिस्क नहीं लीजिए। तो ट्रिप स्टार्ट डेट में आपके पास जो ट्रैवल डेट है, इंडिया से जिस दिन आप ट्रैवल करेंगे वो सेलेक्ट कीजिए। ट्रिप एंड डेट एक महीना बाद का सेलेक्ट कीजिएगा। मान लीजिए आपके पास अभी डेट है नहीं, ट्रैवल डेट है नहीं, टिकट आपने नहीं करवाया, तो आप मत बनाइए इंश्योरेंस पॉलिसी। ऐसे आप बना सकते हैं बिना टिकट का भी, लेकिन मत बनाइएगा। आपका टाइम जो है इंश्योरेंस पॉलिसी जनरेट होने के बाद शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो आप ये डिटेल भरने के बाद आप कंटिन्यू में क्लिक कीजिएगा, जो नीचे लिखा हुआ है। कंटिन्यू में आप जब क्लिक करेंगे, इसके बाद और एक पेज खुल जाएगा जहाँ पे आपका मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी लिखना होगा। मोबाइल नंबर लिख दीजिए, ईमेल आईडी लिख दीजिए, दोनों सही सही लिखिएगा, क्योंकि आपको इंश्योरेंस पॉलिसी मैसेज भी आएगा आपको और ईमेल में भी नोटिफिकेशन आपको आएगा। यहाँ पे नीचे एक लिखा हुआ है, टिक करना है ग्रीन कलर का, ओके, उसमें क्लिक कर दीजिए। इसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है गेट कोट, उस पर क्लिक कर दीजिए, तो गोल गोल घूमेगा। इसके बाद थोड़ी देर बाद आपको एक पेज खुलेगा जिसमें तीन होगा, ओके, एक हो गया बेसिक प्लान, एक हो गया रेगुलर प्लान, एक हो गया एसेंशियल प्लान। आप बीच वाला सिलेक्ट कीजिएगा जो कि है रेगुलर प्लान। इसमें बहुत सारे कवर है, अगर आप नीचे पढ़ना चाहेंगे तो पढ़ सकते हैं, बहुत सारे चीज़ है, उसको आप अपने आराम से पढ़ लीजिएगा। जब आप बीच वाले में सेलेक्ट करेंगे तो ग्रीन कलर का एक टिक आ जाएगा उसमें, तो नीचे आप बाई में क्लिक कीजिए, बाई नाउ में, ओके, बाई नाउ में आप क्लिक करेंगे। इसके बाद में एक और पेज खुल जाएगा जहां पे आपको तीन डिटेल्स भरने रहेंगे। ट्रैवलर्स डिटेल, जो जो लोग ट्रैवल कर रहे हैं उनका नाम, फिर नॉमिनी का डिटेल आपको भरना रहेगा, फिर कॉन्टैक्ट डिटेल भरना रहेगा। ये तीनों चीज़ आप भर लीजिए। अपना नाम, मिस्टर मिसेस जो भी है वो भर लीजिए, अपना नाम लिख लीजिए, डेट ऑफ बर्थ लिख लीजिए, अपना पासपोर्ट का नंबर लिख लीजिए। आप लोग जो भी नए पासपोर्ट वाले हैं जिनका पुराना पासपोर्ट एक्सपायर हो गया तो अपना नया पासपोर्ट लिखिएगा इस पर, जो भी वैलिड है।
इसके बाद नीचे आपके अगर कोई हेल्थ कंडीशन है, आपको बीपी है, डायबिटीज़ है या फिर कोई भी क्रोनिक डिजीज़ है, वो सेलेक्ट कीजिए। अगर नहीं है तो ऐसे ही छोड़ दीजिए। इसके बाद कंटिन्यू में क्लिक कीजिएगा। ओके, कंटिन्यू में जब आप क्लिक करेंगे इसके बाद आपको नॉमिनी का फुल नेम लिखना पड़ेगा। नॉमिनी कोई भी हो सकता है, आपका भैया, आपका पापा, आपका माताजी, आपका वाइफ, जो भी हो सकता है, जिनका भी नाम लिखना है लिख दीजिए। इसके बाद में एज लिखना पड़ेगा उनका, जो एज है 65, 70, 75 जो भी है वो लिख दीजिएगा। इसके बाद उस नॉमिनी का और आपका क्या रिलेशन है, अगर आपके पापा है तो फादर, माता जी है तो मदर, वो सेलेक्ट करके नीचे कंटिन्यू में क्लिक कर दीजिएगा। कंटिन्यू में क्लिक करने के बाद जो आखिरी स्टेप है उसमें आपका एड्रेस लिखना पड़ेगा। आपको नॉर्मल सा एड्रेस लिख लीजिएगा, अपना गांव का नाम, आपका जो पोस्ट ऑफिस जो है, पुलिस स्टेशन जो है वो लिख लीजिएगा। नीचे आपका डिस्ट्रिक्ट पूछा जाएगा, डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कीजिए, नाम लिखिए। अगर आपका मान लीजिए कोई डिस्ट्रिक्ट है उसका आगे का एक दो अल्फ़ाबेट्स लिखेंगे तो वो आ जाएगा, सिलेक्ट कर लीजिएगा। पिन कोड लिख दीजिएगा, नीचे अपना ईमेल आईडी फिर से लिखिए और मोबाइल नंबर जो आपने पहले लिखा था वो लिख लीजिएगा। इसके बाद में यहाँ पे नीचे एक येस और नो है, उसको कुछ मत कीजिए, नो में ही रहने दीजिएगा। कंटिन्यू करिए। जब आप कंटिन्यू करेंगे तो आपका जो भी आपने अब तक भरा है वो आपके स्क्रीन में आ जाएगा। एक बार चेक कर लीजिएगा, आपका नाम जो पासपोर्ट के हिसाब से है नहीं है, आपका डेट ऑफ बर्थ पासपोर्ट के हिसाब से है नहीं है, पासपोर्ट नंबर चेक कर लीजिए, बाकी के details email ID, mobile number जो है वो चेक कर लीजिएगा। इसके बाद वहाँ पे एक आएगा टिक करने का कि मैंने सारे चीज़ पढ़ लिए हैं और समझ लिए हैं, उसको टिक कर दीजिएगा। इसके बाद नीचे बाय नाउ में क्लिक कर दीजिए। ओके, बाय नाउ में आप क्लिक करेंगे तो आपके पास बहुत सारे पेमेंट ऑप्शंस आ जाएंगे, credit card, debit card, okay, internet banking, UPI, Google Pay, बहुत सारे ईएमआई, ये सब आ जाएंगे। तो मोस्ट प्रोबेबली आप क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड और इंटरनेट बैंकिंग और यूपीआई यूज़ करेंगे या फिर गूगल पे यूज़ करेंगे, जो भी यूज़ करना है करिए। इसके बाद मेक पेमेंट कर दीजिए। जब आप मेक पेमेंट करेंगे, इसके बाद का प्रोसेस तो मैंने नहीं करा है, जब आप मेक पेमेंट करेंगे तो शायद आपका इंश्योरेंस पॉलिसी जनरेट हो जाएगा और एक कॉपी आपको, जैसा मुझे लोगों ने बताया है कि ईमेल में भी आपको आ जाएगा। उसका प्रिंट आउट ले लीजिएगा, प्रिंट आउट लेके देख लीजिएगा सब कुछ सही है नहीं है, और अपने पास रख लीजिएगा और ट्रैवल करते समय उसे ले जाइएगा। अगर कोई पूछता है आपसे तो आप दिखाइएगा, अगर नहीं पूछता है तो अपने पास रखिएगा। जिन लोगों ने कतर से ट्रैवल करा है उन्होंने बताया है कि अगर उनके पास रेसिडेंट भी थे वो Saudi के, तो उनको भी पूछा गया है। तो इसके लिए आपके पास अगर आप रेसिडेंट है, लेना चाहें तो ले सकते हैं, ज़्यादा महंगा नहीं है और ये लगभग 800 साढ़े आठ सौ रुपये का आपको मिल जाएगा इंश्योरेंस पॉलिसी। अपना प्रिंट करके अपने सारे डॉक्यूमेंट के साथ में आप रख लीजिए। कई लोग ये भी बताते हैं कि उनको नहीं पूछा गया है, और ज़रूरी नहीं है कि अगर नहीं पूछा गया है तो आप नहीं लेंगे, क्या पता पूछ लेगा तो आपके जो इतने आप पैसे खर्च करके जा रहे हैं वो आपके सारे बर्बाद हो जाएंगे। ओके, तो जितना देर में मैंने आपको अभी बताया है बस आपको उतना ही देर लगेगा इंश्योरेंस पॉलिसी जनरेट करने में। और ये जो पॉलिसी है आप ट्रैवल करने से तीन चार दिन पहले ले लीजिएगा, या फिर जब आपको श्योर हो जाएगा कि मुझे ट्रैवल करना है, आपने टिकट परचेज कर लिया है, सब कुछ कर लिया है, क्योंकि ये इंस्टेंटली आपको इसका जो पॉलिसी है आपको मिल जाएगा। ओके, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको हेल्प हुआ होगा ये Travel Insurance पॉलिसी से। अगर आप प्रोसेस से, अगर आप कोई दूसरे कंपनी से भी लेना चाहें तो ले सकते हैं, वो आपके ऊपर है, लेकिन ये सिंपल प्रोसेस है, आप फॉलो करके ले सकते हैं। अब जो आने वाले वीडियो में मैं आपको कतर के बारे में बताऊंगा। ओके, बहुत सारे लोगों ने शुरुआत में बताया था कि इंडिया से कतर और कतर से सऊदी अरेबिया नहीं जा सकते, लेकिन लोग ऑलरेडी आ गए हैं। उसमें कुछ उन्होंने नए अपडेट्स बताए हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। अगर आप ट्रैवल करने वाले हैं तो आपको हेल्पफुल होगा। तब तक अपना ख्याल रखिए। Thank you very much.